अभी हाल ही में एक बयान जो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है उसके विषय में चर्चा कर रहे हैं। So PG welcome you in PG point channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। teaching vacancy से रिलेटेड सभी अपडेट्स, साथ में जो भी आपकी शिक्षक भर्तियां आ रही हैं उनके सिलेबस, उनका क्या क्राइटेरिया है और आपको टीचिंग फील्ड की सभी जानकारी इस चैनल पर प्रोवाइड की जाएगी। आपने भी अभी देखा होगा वर्तमान में बेसिक में कोई शिक्षक भर्ती नहीं कराने का विचार है इनका। संदीप सिंह जो बेसिक शिक्षा मंत्री, इन मंत्री जी के बयान से साफ है कि 2024 चुनाव से पहले भर्ती की दूर तक कोई उम्मीद ना करें। अच्छा, ये थोड़ा सा ब्लर है लेकिन मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा कि बीएड व डीएलएड की भर्ती के लिए कोई भी योजना नहीं। उन्नाव में अभी हाल ही में एक क्या था कि प्रतिमा का जो है उद्घाटन था, तो वहां पर इनसे सवाल पूछे गए जो आपके शिक्षा मंत्री थे, और इन्होंने उस सवाल के जवाब में साफ-साफ ये कहा कि आने वाला युग टेक्नोलॉजी का युग है, इसलिए किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। उन्होंने ये बात बोली है कि जो आने वाला समय है वो टेक्नोलॉजी का है और आने वाले समय में जो भर्ती प्रक्रियाएं पूरी करवाई जाएंगी उसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कतें ना हो, इसलिए उसके लिए पूरी पूरी योजनाएं बना करके अच्छे से ए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जैसे कि आपको पता है एआई चर्चे में है, इन सबको लेकर के इन्होंने भी मतलब सब बातें कही, लेकिन कहीं पे इन्होंने भर्ती आएगी या ऐसा विज्ञापन आएगा इसके विषय में कोई चर्चा नहीं की। ये तो चलो एक दुख की बात हो गई। हमारा मतलब है जब ये दुख की बात है तो एक तरफ आपके पास सुख की बात ये है कि सत्तर हजार शिक्षक पदों के लिए जो अधियाचना जल्द आपकी ये अक्टूबर में ही आपका पूरा आ जाएगा सिनेरियो, तो आप इसकी तैयारी करो, है ना। एक अगर आपको एक अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है उसके पीछे आप भाग रहे हैं, अगर वो हाथ सच में नहीं लग रही है, आपको पता है, आपको दिख रही हैं चीज़ें, तो आप एटलीस्ट जो आपके हाथ में है आप उसके लिए तो प्रयास करिए। देखिए, राज्य भर में सरकारी मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों के लिए सत्तर हजार पदों पर नियुक्ति के लिए बिहार लोक सेवा आयोग को जल्द ही अधियाचना भेजी जाएगी। इसकी तैयारी में शिक्षा विभाग समेत जिलों के पदाधिकारी लगे हुए हैं। विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक जी ने मंगलवार को नियुक्ति की तैयारी को लेकर अब तक के कार्यों का पूरी जानकारी मंगलवार को पदाधिकारियों से ली है। मध्य विद्यालय के इकतीस हजार नौ सौ बयासी तथा माध्यमिक उच्च माध्यमिक के शिक्षकों के सैंतीस हजार छह सौ साठ पदों के अगले चरण में होगी नियुक्ति। इन पदों के रोस्टर क्लियरेंस के लिए जिलों को निर्देश दिए गए हैं। जिलों को निर्देश है कि रोस्टर क्लियरेंस कर रिपोर्ट पर जिलाधिकारी से अनुमोदन लेकर विभाग को भेजें। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार दर्जन भर जिलों ने यह रिपोर्ट भेज दी है। शेष जिलों में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बात समीक्षा हुई है और निर्देश दिया गया कि जल्द से जल्द ये रिपोर्ट विभाग को भेज दें। के के पाठक जी ने आठ दिनों के बाद मंगलवार को विभाग में आए थे और सप्ताह भर से विभाग नहीं आए ने को लेकर के कई तरह की चर्चा विभाग के पदाधिकारियों, कर्मियों और शिक्षकों के बीच चल रही थी, जिस पर अब विराम लग गया है। विभाग आने के बाद पाठक ने तमाम पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। खासकर उन्होंने विद्यालयों में चल रहे प्रतिदिन के निरीक्षण की जानकारी ली। कहा कि इसमें कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। वहीं कोर्ट केस से लंबित मामलों की जानकारी ली और इनके निष्पादन में तेजी लाने का निर्देश दिया। तो कहने का आशय ये है कि अगर उत्तर प्रदेश में आपको नहीं देखने को मिल रही हैं चीज़ें तो सटा हुआ बिहार कम से कम वहाँ vacancy आ रही है। और आपको बता दें कि अगर आपके पेरेंट्स अलाउ कर रहे हैं या आपको जॉब चाहिए, आप अपनी लाइफ स्टाइल अच्छी करना चाहते हैं और अपनी रोजी कह सकते हैं, अपनी रोटी है ना, और पेरेंट्स पे डिपेंडेंट नहीं रहना चाहते, तो एक जब वो आएगी तब देखा जाएगा। फिलहाल इसकी पढ़ाई करके पहले ये निकाल लो, है ना। तो अभी कोई पदों की संख्या भी कम नहीं है, बहुत अच्छा मौका भी है, चुनाव का समय भी है। खैर जो vacancy मिल रही है, कहने का आशय ये है कि आप उसको उसकी पढ़ाई करिए और उसको ग्रैब करिए। तो पढ़ना क्या है मैम, पहले हमने कहा पहले आपको एनसीईआरटी पढ़ लेनी है सिक्स टू ट्वेल्थ तक, और उसके बाद में जो बिहार की आपकी एससीईआरटी आती है, है ना, वो वाली बुक्स आपको पढ़नी है। फिलहाल आप एनसीईआरटी पे ध्यान दीजिए, बहुत जल्द इनका डिटेल सिलेबस आएगा तो उस पर भी चर्चा कर रहे होंगे। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। जिस हिसाब से चीज़ें हैं उस हिसाब से यूपी की vacancy को तो कुछ नहीं कह, कह सकते हैं, कुछ भी नहीं कह सकते हैं, है ना। वही हाल है कि जो भी आपके टीचर्स हैं वो बोलेंगे कि कोर्स ले लीजिए, कोर्स ले लीजिए, और जो भी ये मंत्री वगैरह हैं इनके बयान में कहीं कुछ समझ ही नहीं आता है कि भर्ती आएगी भी या नहीं। तो बस चीज़ें चल रही हैं, है ना, जहाँ पर आप हैं वहीं पर हम सब हैं। तो बस क्या है कि अपने दिमाग से काम लेना है, जो चीज़ें सामने हैं, जो चीज़ें आपके अंडर में हैं आप उनको अपने ग्रैब करिए, और जो चीज़ आपके अंडर में नहीं है उसके लिए सिर्फ प्रयास ही किए जा सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।